दोस्तों, आज की तारीख में कोई भी शादी राजस्थानी गानों के बिना अधूरी है। खास तौर पर राजस्थानी गानों को अगर देखा जाए तो दिनेश देवासी का गाने हर जगह छाए हुए हैं। हालांकि आप सब लोग दिनेश देवासी के शानदार गानों को लेकर तो उनको जानते ही होंगे, लेकिन बहुत ही कम लोग उनकी लाइफ स्टोरी के बारे में जानते होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थानी गीतों के स्टार सिंगर दिनेश देवासी की पूरी संघर्षशील स्टोरी के बारे में। इस तरह उन्होंने अपने खुद के टैलेंट नहीं होने के बावजूद भी राजस्थानी म्यूजिक इंडस्ट्री में आग लगा दी। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत बाईस मई उन्नीस सौ सत्तासी को होती है। एक छोटे से गाँव में एक छोटा सा परिवार रहता है जिसका मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। उस परिवार में एक छोटे से बच्चे का जन्म हुआ। उस बच्चे को जन्म से ही संगीत से अति लगाव था और जब वे चार साल का हो जाता है तो उसके कानों में संगीत गूंजने लगता है। जब भी आसपास में कहीं भी भजन कार्यक्रम होता था तो उनके कानों में संगीत गूंज उठता था। उनके गांव के पास ही एक माताजी का बड़ा मंदिर था। वहां पर प्रत्येक वर्ष एक बड़ा भजन कार्यक्रम हुआ करता था। परिवार के साथ वह बच्चा कार्यक्रम में जाता और भजनों का आनंद लेता था। तो इसी प्रकार चलते चलते मेहनत करते करते वह बच्चा ऐसे मुकाम पर पहुंच जाएगा ये कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। जहां पर उन्होंने राजस्थानी में ही नहीं बल्कि पूरे भारतवर्ष में अपनी एक अलग पहचान बना चुके हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Rajasthani Singer दिनेश देवासी के बारे में। राजस्थानी संगीत कला में उन्होंने उछाल सा ला दिया। उन्होंने एक सॉन्ग समदरियो हिलोरा लेवे लोगों के दिलों में इस कदर बसा कि आज उनकी पहचान समदरियो फैम के नाम से की जाती है। इसके बाद और भी कई राजस्थानी सॉन्ग, राजस्थानी गीत उन्होंने निकाले हैं जिन्होंने राजस्थानी म्यूजिक इंडस्ट्री में आग सी लगा दी है। दिनेश देवासी के परिवार में उनके माता पिता, उनके चार भाई बहन हैं। दिनेश देवासी परिवार में सबसे छोटे हैं, इसलिए उन्हें शुरू से ही खूब प्यार मिला। इस प्रकार उनका एक सॉन्ग समदरियो हिलोरा लेवे रिलीज हुआ तो इस सॉन्ग के बाद दिनेश देवासी को राजस्थानी संगीत का स्टार बनाया गया। गाने को अभी तक यूट्यूब पर नौ मिलियन से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं। अगर देखा जाए तो यही गाना था जिन्होंने दिनेश देवासी की जिंदगी को बदला है और इसी गाने की बदौलत उनकी जिंदगी बदल चुकी है। इस गाने के बाद दिनेश देवासी ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। राजस्थानी म्यूजिक इंडस्ट्री में आगे चलते ही गए। इसके बाद दिनेश देवासी को अनेक अनेक राजस्थानी सुपरहिट गीत गाए। तो दोस्तों, अंत में मैं यही कहना चाहूंगा कि दिनेश देवासी आप जीवन में यूं ही सफलता प्राप्त करें और शिखर पर पहुंचे और हमारी समाज का नाम रोशन करें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपने बहुमूल्य समय निकालकर इस वीडियो को देखा तो अब इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल देवासी युवा संगठन को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलते रहे। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। हाँ, तो comment करना ना भूलें। धन्यवाद।